नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में एक नई अपडेट के साथ। आज हम आपको एक बहुत ही बड़ी जानकारी और खुशखबरी बता रहे हैं, जिसको जानकर आप भी बहुत खुश होंगे। दरअसल बात यह है कि गाजियाबाद, हापुड़ और मुरादाबाद बरेली रेलखंड पर रेलवे द्वारा ऑटोमेटिक ब्लॉक सिग्नल सिस्टम लगाने जा रहे हैं, ताकि ट्रेनों को पहले से ज़्यादा सुरक्षित और समय पर चलाया जा सके। रेलवे द्वारा मिशन रफ्तार के तहत इस रेलखंड को ऑटोमेटिक ब्लॉक सिग्नल सिस्टम के लिए चुना गया है, जो काफ़ी मददगार साबित होगा। गाजियाबाद, हापुड़, मुरादाबाद, बरेली रेलखंड पर ऑटोमेटिक सिग्नल लग जाने के बाद ट्रेन स्टेशन से पहले आउटर सिग्नल पर घंटों नहीं रुकेगी और नए सिस्टम में दो स्टेशनों के बीच हर एक किलोमीटर की दूरी पर यह सिग्नल लगाए जाएंगे, जो काफ़ी मददगार साबित होंगे, जिससे ट्रेनों को अब जल्दी से और रफ्तार के तहत चलाया जा सकेगा इन स्टेशनों के बीच, जिससे कि आउटर सिग्नल पर ट्रेनों अब घंटों इंतज़ार नहीं करेगी। कम समय में ज़्यादा ट्रेन भी चलाई जा सकेगी और नई ट्रेनों चलाने की संभावना भी बढ़ेगी, ट्रेनों की रफ्तार भी बढ़ेगी। ऑटोमेटिक ब्लॉक सिग्नल एक बहुत ही अच्छी टेक्नोलॉजी है। गाजियाबाद से बरेली की दूरी 223 किलोमीटर है, तो 223 किलोमीटर लंबे इस रेलखंड पर ऑटोमेटिक ब्लॉक सिग्नल लगाए जा रहे हैं, जिससे गाजियाबाद, हापुड़, अमरोहा, गजरौला, मुरादाबाद, बरेली, रामपुर के हज़ारों रेल यात्रियों को फ़ायदा होगा, जिससे समय पर ट्रेनें चल सकेंगी। ऑटोमेटिक सिग्नल से ट्रेनों को ज़्यादा तेज़ और सुरक्षित तरीके से चलाया जा सकेगा। ऑटोमेटिक सिग्नल की लागत, अगर बात करें ऑटोमेटिक सिग्नल की लागत गाजियाबाद से बरेली तक तो 238 करोड़ रुपए की लागत आने वाली है, इसका बजट है। तो 238 करोड़ रुपए में ऑटोमेटिक ब्लॉक सिग्नल लगाए जाएंगे गाजियाबाद से बरेली के बीच इस रेलखंड पर। तो काफ़ी बड़ा बजट है और बहुत ही अच्छी बात है कि इस रूट पर अब ट्रेनों की रफ्तार और समय से ट्रेनों का संचालन हो सकेगा। तो कैसी लगी आपको ये जानकारी तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे की अपडेट के लिए भी हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।